मेंस्ट्रुअल साइकिल या फिर मासिक धर्म, भारत में ये शब्द सुनते से ही भोकाल होता है, बवाल मच जाता है परिवारों में। मुझे याद है कि जब मेरी दादी माँ थी, उस समय की बात कर रहा हूँ, और जब मेरी मम्मी को और मेरी सिस्टर्स को ये मासिक धर्म, मेंस्ट्रुअल साइकिल आता था, तो वो यार ऐसा बिहेव करती थी जैसे कि ये लोग बिल्कुल अछूत है, इनको छूना नहीं है, इनको ज़मीन पर अकेले सुला देना है, बिस्तर पे भी छू नहीं आ, आ, मतलब लेट नहीं सकते हैं, वो ज़मीन पे सोना है, बर्तन उनके लिए अलग हो जाते थे। मुझे बहुत ही बुरा लगता था, तब मैं छोटा था, मैं समझ नहीं पाता था। पर जब मैंने पैडमैन मूवी देखी, मैं इससे बहुत ही प्रभावित हूँ। जिस तरीके से अक्षय कुमार ने इस फिल्म में एक्टिंग की है और जो समस्या सामने लेके आए हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल की, उससे ही मैं काफ़ी इंस्पायर हो गया हूँ। और आज मैं आपसे इस बारे में बात करना चाहता हूँ। टॉपिक ये है कि क्या जब मासिक धर्म में है लड़की या महिला या आपकी लिव इन पार्टनर या फीमेल, तब आपको सेक्स करना चाहिए? क्या ये सही होगा? ये एक बहुत ही संवेदनशील मामला है और I am sure आप इस बारे में जानना चाहते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है फ्रेंड्स। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। कभी-कभी लड़कियां और महिलाएं ये बोल पड़ती हैं कि उफ, ये डफर पीरियड्स, भगवान आपने हमारे साथ इतनी नाइंसाफ़ी क्यों की है? पुरुषों को ऐसी प्रॉब्लम है ही नहीं, हमें इतनी प्रॉब्लम क्यों दी है? लेकिन बहनों, आपको दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। क्या पुरुष माँ बन सकता है? नहीं बन सकता है। क्या किसी बच्चे को जन्म दे सकता है? आपको इतनी बड़ी ब्लेसिंग्स भगवान ने दी है कि आप माँ बन सकती है, तो थोड़ी तकलीफ तो आपको उठानी पड़ेगी। लेकिन पुरुषों को क्या सेक्स करना चाहिए? तो आंसर is yes. Research ने कहा है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय, जब मेंस्ट्रुअल साइकिल चल रहा है उनका, जब उन्हें ब्लीडिंग हो रहा है, तो वेरी वेल आप सेक्स कर सकते हैं। अमेरिकन रिसर्च ने ये प्रूव कर दिया है। भारत में लोग माने या ना माने, भारत में क्या लोग देर से मानते हैं हर चीज़ को, पहले ये गोरे मानते हैं फिर हम मानते हैं। इसलिए पहले ही मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप ट्राई करके देखिएगा। जब अगली जो भी आपकी लाइफ में है, मेंस्ट्रुअल साइकिल में है, अगर तब आप उसके साथ सेक्स करते हैं तो पहले आप बातचीत कर लीजिए कि वो तैयार है कि नहीं है, क्योंकि आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी है, क्योंकि ये एक टैबू है। लोग सोचते हैं कि नहीं नहीं नहीं, अभी तो मैं पीरियड में हूँ, अभी चार पाँच दिन मोहब्बत बंद है। कोई फिल्म में शायद ये भी गाना है कि आज मोहब्बत बंद है, ऐसी लाइन भी है। तब वो लड़की मेंस्ट्रुअल साइकिल में रहती है, उनकी वाइफ, तो हस्बैंड से कहती है कि आज मोहब्बत बंद है। तो यार ज़िंदगी छोटी है, तीन चार दिन भी आप क्यों महरूम रहेंगे मोहब्बत से? आपको हमेशा टिंग टोंग कार्यक्रम और कल्याणम कार्यक्रम करना है, आप इतने कामुक और सेक्सी पर्सन जो हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप सेक्स कर रहे हैं तो पहली बात उनसे बात कर लेनी है। दूसरी बात, आप उनके मन से हीन भावना को हटा दे रहे हैं। अगर आप सेक्स कर रहे हैं उस वक्त तो उनको लग रहा है कि नहीं, मेरा हस्बैंड मुझसे प्यार करता है, ऐसी कंडीशन में भी वो मुझसे प्यार कर रहा है। तीसरी बात, जब वो मेंस्ट्रुअल साइकिल में होती है और आप उनसे सेक्स करते हैं, एक्चुअली आप उनको हेल्प कर रहे हैं। जो क्रैम्पिंग होती है, उनके पेट में दर्द होता है, पीसीओएस प्रॉब्लम्स हो जाती हैं प्रेगनेंसी के बाद अगर हो रही है, और कोई भी टाइप की प्रॉब्लम हो रही है प्रेगनेंसी के बाद अगर पीरियड्स है, या किसी भी तरीके से प्रॉब्लम उनको हो रही है, उस समय मेंस्ट्रुअल साइकिल में अगर आप उनको, उनके साथ सेक्स करते हैं, संभोग या इंटरकोर्स करते हैं, तो उनका आप मानेंगे नहीं, रिसर्च ने ये प्रूफ किया है कि उनको जो है दर्द कम होता है, क्रैम्पिंग कम होती है, उनका मन ज़्यादा खुश होता है। और साथ में मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय क्या होता है, प्रेगनेंसी का भय बहुत ही कम रहता है। और कॉन्डोम का प्रयोग आप नहीं भी करेंगे तो भी वो प्रेग्नेंट नहीं होगी इस वक्त। आप गायनेकोलॉजिस्ट से अपने पूछ लीजिएगा, प्रेगनेंसी ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय कोई भी लड़की या महिला यूजुअली बहुत जल्दी प्रेग्नेंट नहीं होती है, नॉर्मली तो हो सकती है वो। और एक और बात है कि रक्त का जो प्रवाह है वो पूरा उनकी योनि की तरफ रहता है, तो वो ज़्यादा सेक्स एंजॉय कर पाती हैं इस समय जब वो मेंस्ट्रुअल साइकिल चलता रहता है। यूजुअल से भी ज़्यादा उनको सुख की अनुभूति होती है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जब आप सेक्स कर रहे हैं इस कंडीशन में सफ़ेद चादर का प्रयोग न करें, ऐसी चादर का प्रयोग करें जिसको आप कहीं फेंक दें, क्योंकि ब्लीडिंग होगा बहुत सारा, फिर ऐसा लगेगा कि यार आपने कोई क्राइम कर दिया, कोई मर्डर हो गया, ऐसे इतना ब्लड आ जाएगा। ब्लड तो आना ही है, लेकिन आप ज़रूर करिए, इससे उनकी हेल्थ को फ़ायदा होगा, उनको दर्द कम रहेगा, उनका मेंस्ट्रुअल साइकिल जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और साथ में आप देखेंगे कि क्योंकि रक्त का प्रवाह ज़्यादा है योनि में, तो उन्हें ज़्यादा सुख का अनुभव भी होगा। वो कहेगी कि इतनी बार हमने सेक्स किया पर ये सेक्स जो किया है ना, ये सबसे अलग था। वो आपको गले लगा लेगी दोस्त, आपके हमेशा साथ में खड़ी रहेगी। एक बार ट्राई करिएगा, रिसर्च ने प्रूव किया ये गलत बिल्कुल भी नहीं है। पुरानी रूढ़िवादी जो भावनाएं हैं, रूढ़िवादी जो सोच है, उसको छोड़ दीजिए, वो दादी जी के साथ चला गया है। आज हम लोग नए भारत में हैं, नई सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। तो जो भी इंफॉर्मेशन मैंने दी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड से शेयर करिएगा और साथ में बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।